कि नमस्कार आप सभी को एक बार फिर से जैसा कि हम ने आप से अगले वीडियो में वादा किया था कि मैं इस बार कुछ जगगरफी के खास जो तो रिजन्ट के मुद्दे चलने हैं उस पर हम आप से चर्चा करेंगे तो आज का जो विश्य है जैसा कि हमने आपको पिछली वीडियो में कहा था कि हम पस्टमी विच्छोप के बारे में चर्चा करेंगे क्या होता है और विच्छोप का मतलब क्या होता साथ ही पस्टमी व फिलहार में आपको इतना बताना चाहता है कि हाल फिलहार में जो आपको आपके सामने बजट रखा जाएगा या रखा जाएगा उसमें बीकास के नाम पर कोई भी चीजें नहीं हैं कियवल और कियवल एक ऐसा बजट है जहां पूरी तरह से पूजी पतियों के लिए समर्भी आप जानते हैं कि हमारा देश और हमारी क्रिशी और हमारी अर्थवेवस्था मानसुन पर निर्भर है लेकिन कभी कभी हमारे देश में मानसुन समय के पहले और कभी कभी मानसुन समय के बाद और कभी कभी ऐसा देखा जाता है कि बीना मानसुन के ही बारिश होने लगता है क्योंकि हमारा देश किरसी प्रथान देश है हमारे अर्थव्वस्था में 75 Braveusting किरसी का नहीं योगदान रहता है मतब कर सकते हैं कि आप बड़े पैमानी पर क्या होती है किर्सी का ही योगतान रहता है तो आप हम आपसे चर्चा क्यों कर रहे हैं कि पस्चमी बिच्छोब आप देखेंगे अक्सर ठंडियों के दिनों में या ठंडियों के दिनों में अक्सर भारी बारिस होती रहती है तो म क्योंकि कुछ दिन पहले लगाता दिल्ली तथा उसके आसपास के छित्रों में भारी बारिस हुई है और आज भी मानसुन महां का बारिस की योग्य बना हुआ है तो इसका आप देखेंगे कि एक तरफ जहां सर्दी के मौसम में भारी बारी सोने के शंभावना रहती है तो दूसरी तरफ वहीं आप गर्मियों में देखेंगे कि लूह जैसी सुस्क बातावरन इन आसपास के छित्रों में बना रहता है आईए हम समझते हैं कि पस्चिमी बिच्छो क्या है आपको पता है कि इसके नाम म इसी चीजे उत्पन होती रहते हैं विच्छो का मतलब यहां पर समझना है कि विच्छो का मतलब होता है कि वह छेत्र जहां पर हवावाले जो कम कम हवावाले डबा छेत्र निर्मित होते हैं उसे हम विच्छो नाम देते हैं मतलब कम हवावाले जहां पर विच्छेत्र उत इत्पन होते हैं इसलिए करते हैं पश्च polarization में विच्छ णतरि Ratatay एक प्रकार का तूफान है और नय सकते हैं कि यह चक्राबाँ जेसा फान है यह आपके याफिक आपके केस्पि केस्पिन सागर्या ब्हूमद सागरigned के छेत्र में उत्पन होता है इसका मतलब यह है कि भूमद सागर और कैश्पिन सागर के छेत्र में कुछ ऐसे एरियाज होते हैं जहां कम दबाव का छेत्र उत्पन होता है जिसके कार्म चक्रवाती दूफान उत्पन होते हैं यह जो विच्छोब है यह विच्छोब पस्चिम से पूर्व दिशा की ओर लगातार चलता रहता है और आप देखेंगे कि यह पूर्व की ओर चलने वाली वेस्टनी धाराओं के साथ निरंतर आगे बढ़ता रहता है तो पूर्व की ओर वेस्टन से पस्चिम की दिशा से च समय पर क्या होती है कुछ ऐसे संकेतक और कुछ सूचनाय जारी करती रहती है जिससे की देश में रहने वाले लोगों को सजग बनाया जाता है तो हाल फिरहान में आयमडी ने रिपोर्ड भी जारी किया है और उनने बताया कि उत्तर पस्चिम भारत के छित्र में कुछ समय के लिए कुछ दिनों गैर मांसोनी वर्षा होती है गैर मांसोनी वर्षा का सबसे बरा कारण होता है पस्चमी विच्छोब तो पस्चमी विच्छोब के कारण उत्त प्रभावित होती हैं आप देखेंगे सर्दियों के मौसम में भारी बारिस और मांसुन पूर बारिस भी देखने के लिए मिलते हैं जो कि रवी की फशनों के लिए बेहत महत्पुड होती हैं अब पश्यमी विच्छोब के प्रभाव को देखेंगे कि क्या है पश्यमी विच्छोब के प्रभाव और उसे जानेंगे आप देखेंगे कि पश्यमी विच्छोब में जो नीचली छेत्र होती हैं वहाँ अवसत से भी ज़्यादा बारिस देखने के लिए मिलती है और साथि होता है तो रात का तापमान उच्छ होता है क्योंकि भारी बादल छाये रहते हैं शांति चान हमने बताया कि रभी को फसल के लिए जहां पश्चमे विछ्चोप से होने वाली बारिस लाबदायक है तो वहीं दूसरी तरह कुछ फसल के लिए यह जो पश्चमी विच्छोब से बर्षा हो रही है वह नुक्सान दायक भी है आपको बताने कि गंगा तथा गंगा तटी छत्र या गंगा के आसपास के छत्रों में शीतलहर जैसी इस्तितियां बनी रहती हैं और आप बता दें कि कई दिनों तक लगातार कोहरा का भी माहौल बना रहता है हैं आपके परिच्छे में प्रस्ण पूछ सकता है कि पस्षमी विच्छोब कहां उत्पन होता है और विच्छोब का अर्थ क्या है और पस्षमी विच्छोब का जो दीशा होती है वो किधर से किधर चलती है और आखिर पस्षमी विच्छोब उत्पन होने के कारण क्या है तो आप इसे बहतर तरीके से समझेंगे और question को solve करेंगे बहुत बहुत धन्यवत अगरे वीडियो में हाँ जो आपको इंतजार है हम उसी को लेकर आएंगे आपसे हम बजट के बारे में चर्चा करेंगे और इसे बजट को हम लगभग तीर चार वीडियो में कभर करने का प् कि बजट में भारत के विकास से संबंदित कुछ भी चीज़े नहीं है और गरीबी और भुक्तमरी से related कुछ भी चीज़े नहीं है बस यह है कि हम अपने देश के गरीबी हटाने के लिए प्रतिव्यक्ति आयमें लगातार कमी कर रहे हैं इससे केवल डाटा के तोर पर किता सब्सक्राबों में हमारे देश के गरीबी हट रही है तो इन सभी मुद्द दोपर हम आपसे अगरे वीडियो में बात करेंगे तब तक बहुत बहुत धेने बाद आप सभी को